Hey guys, this is Preeti. आज का हमारा टॉपिक होगा तीन अप्रैल के करंट अफेयर। आज जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उसको हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगी कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें। इसके अलावा अगर आपको इस वीडियो की pdf चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दिया होगा, लिंक भी दिया है गया है और आप examtrends.net website से जाकर के pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक, इसके अलावा अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो इन सभी विषयों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और प्लेलिस्ट में फ्री वीडियो क्लासेस देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं, देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में पुरुष एकल वर्ग मियामी ओपन 2019 टेनिस टूर्नामेंट का खिताब किसने जीता? हमसे देखिए, अगर क्वेश्चन को हम लोग थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके पढ़े तो हमसे सीधे क्या पूछ रहा है, मियामी ओपन 2019 एक टेनिस टूर्नामेंट है और इसमें पुरुष एकल वर्ग का खिताब किसने जीता? तो इसको जीता है रोजर फेडरर ने। किसने जीता है? रोजर फेडरर ने जीता है पुरुष एकल वर्ग का खिताब। अब बात आती है कि रोजर फेडरर बिलोंग कहाँ से करते हैं, क्योंकि देखिए जो भी इम्पोर्टेंट खिलाड़ी होते हैं, क्वेश्चन देखिए अगर आपको ये लगता है कि आपने एमसीक्यूज पढ़ लिए और आपका डायरेक्टली क्वेश्चन एग्जाम में आ जाएगा तो ये इम्पॉसिबल चीज़ है। आपको थोड़ा सा उसमें अपना दिमाग भी लगाना होगा कि हाँ एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछ सकता है। अब मैं आपको इसमें तीन चार क्वेश्चन बना के दिखाती हूँ। पहला तो मियामी ओपन 2019 पुरुष एकल वर्ग का खिताब जीतने वाले रोजर फेडरर किस देश से हैं? तो हमारा सही आंसर क्या होगा? स्विट्जरलैंड। इसके अलावा मियामी ओपन 2019 कहाँ पे हुआ है? तो हमारा सही आंसर क्या होगा? यूएसए में हुआ है। इसके अलावा जो हमारा क्वेश्चन आता है कि मियामी ओपन 2019 में रोजर फेडरर ने पुरुष एकल का खिताब जीता, यह उनका कौन से नंबर का खिताब था? तो 28वां नंबर का मास्टर खिताब था रोजर फेडरर का। ठीक, इसलिए हम लोग क्वेश्चन में डिटेल जरूर पढ़ना है क्योंकि क्वेश्चन कहीं से भी घुमा के पूछ सकता है। तो आइए देखते हैं, ये जो आप इमेज देख रहे हैं यहाँ, यह इमेज किसकी है? यह इमेज है रोजर फेडरर की, जिन्होंने अपना अट्ठाईसवां मास्टर खिताब जीता। चौथी बार इन्होंने मियामी ओपन जीता। अब अगर यही क्वेश्चन आपसे pcs में पूछेगा तो चौथी बार मियामी ओपन जीता ये भी पूछ सकता है, क्योंकि pcs में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो कूट बनाकर पूछे जाते हैं। ठीक, और इन्होंने 20 बार ग्रैंड स्लैम जीता है। सबको ये भी याद रखिए आप लोग कि ग्रैंड स्लैम होता क्या है। देखिए ग्रैंड स्लैम चार ऐसे टेनिस टूर्नामेंट है जिसको अगर हम लोग मर्ज कर दें, मर्ज क्या कर दें मतलब कि चारों का एक ग्रुप, मर्ज करना क्या होता है कि मिला देना, लेकिन अगर उन सब की ग्रुपिंग कर दें तो उनको क्या कहा जाता है? Grand slam. कौन कौन सा है हमारा? फ्रेंच ओपन, उसके बाद है हमारा हमारा यूएस ओपन है, ऑस्ट्रेलियन ओपन है और विम्बलडन ओपन। ये चारों क्या है हमारे, ये सब मिला दिए अगर हम लोग तो हमारा बन जाता है ग्रैंड स्लैम।
और मियामी कहाँ पे है? फ्लोरिडा में। फ्लोरिडा कहाँ पे है? फ्लोरिडा है हमारा यूएसए में, ठीक है। कब से कब तक हुआ है? तो यह 18 मार्च से लेकर के 31 मार्च के बीच में संपन्न हुआ और मियामी ओपन का यह पैंतीसवां संस्करण था। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा कि हाल ही में आईसीसी का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया? तो आईसीसी का नया सीईओ नियुक्त किया गया है मनु साहनी को। मैं काफ़ी दिन से आपको इसके बारे में बता रही थी कि फाइनली इनका अपॉइंटमेंट अब हो गया है। अभी क्या है कि 31 मार्च को डेविड रिचर्डसन ने अपना पद छोड़ा और 1 अप्रैल को मनु साहनी ने अपना पद ग्रहण किया, ठीक। तो पहले कौन थे? पहले डेविड रिचर्डसन से, और वर्तमान में कौन है? वर्तमान में 1 अप्रैल 2019 से आईसीसी के सीईओ हैं मनु साहनी, ठीक। कैसे याद करेंगे? ठीक, तो याद कैसे करेंगे? मनु साहनी है और शशांक मनोहर इसके अध्यक्ष हैं, बिल्कुल कंफ्यूज मत करिएगा। आईसीसी का फुल फॉर्म होता है हमारा इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल और इसके अध्यक्ष है हमारा शशांक मनोहर। और अगर हम लोग बात करें सीईओ की, तो सीईओ है मनु साहनी। और इसकी इसका गठन कब हुआ था? तो आईसीसी का गठन हुआ था 15 जून 1909 में। ये जो आप इमेज देख रहे हैं, यह इमेज किसकी है? मनु साहनी की इमेज है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं गांधी द राइटर पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसकी लेखक हैं भवानी भट्टाचार्य। इन्होंने यह पुस्तक लिखी है गांधी द राइटर. अब गांधी जी से रिलेटेड देखिए बहुत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, थोड़ा सा इतिहास में चलते हैं हम लोग। देखिए गांधी जी का जन्म कब हुआ था? 2 अक्टूबर 1869 में इनका जन्म हुआ था, ठीक। 2 अक्टूबर को जन्म हुआ था और 30 जनवरी को इनका निधन हुआ था। इनकी हत्या किया था नाथूराम गोडसे ने, इसलिए 30 जनवरी को हम लोग शहीद दिवस के रूप में मनाएंगे। और 2019 में गांधी जी की डेढ़ सौवीं जयंती मनाई जाएगी। इसलिए आप देख रहे होंगे कि बहुत से जो हमारे राष्ट्रपति हैं या फिर हमारे जो प्रधानमंत्री हैं, ये जिस भी देश की यात्रा पर जा रहे हैं वहाँ पे किसी न किसी प्रतिमा का अनावरण कर रहे हैं या इसका चर्चा कर रहे हैं, वहाँ पे जो भी उनकी स्पीच है। या फिर अगर हम लोग बात करें पर्टिकुलर इंडिया की बात करें तो जितने भी गांधी जी के विज़न थे, स्वच्छता का विज़न, उसको कंप्लीट करने की कोशिश की जा रही है कि हाँ हमें 2019 तक स्वच्छता को पूरी तरीके से पा लेना है, ठीक। तो इस तरह का तरह तरह के योजनाएं चलाई जा रही हैं, क्योंकि डेढ़ सौवीं जयंती कब मनाई जाएगी? 2 अक्टूबर सन 2019 को। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कि हाल ही में किस सोशल नेटवर्किंग साइट ने श्वेत राष्ट्रवाद तथा अलगाववाद पर प्रतिबंध लगाया? तो ऐसा करने वाला है फेसबुक। अब ये है क्या श्वेत राष्ट्रवाद, तो इसके बारे में मैं आपको एक अलग से वीडियो बनाऊंगी, लेकिन फिलहाल थोड़ा सा ओवरव्यू यहाँ पे लीजिए। आप देखते होंगे कि फेसबुक दुनिया का हर बंदा यूज़ करता है, ठीक, कोई भी हो, चाहे वो क्रिमिनल हो, चाहे वो पुलिस हो, चाहे वह नॉर्मल इंसान हो, हम हो, आप हो, हर इंसान फेसबुक यूज़ करता है। अब होता क्या है कि अगर फेसबुक पे कोई अच्छी चीज़ जा रही है तो भी वह लोगों के बीच में फैल रही है, कोई बुरी चीज़ जा रही है तो भी वह लोगों के बीच में एक बुरा मैसेज दे रही है। तो अभी आपने देख सुना होगा कि न्यूजीलैंड में एक हमला हुआ था जिसमें जो टेररिस्ट था उसने 50 लोगों की हत्या की और उस हमले का लाइव पूरा, मतलब उस हमले को क्या कर दिया, पूरा लाइव स्ट्रीमिंग कर दिया, पूरा लाइव कर दिया, सब लोगों ने उस हमले को देखा, जिसकी वजह से लोगों में एक गलत मैसेज क्या गया, गलत मैसेज ये जाता है इस हमले को अगर लाइव कर दिया गया कि पहली बात तो इस तरह सामने लोगों को लाइव मरता हुआ देख कोई भी परेशान हो सकता है और इस तरह की मतलब क्या घटनाएँ कहीं भी घटने की आशंका हो सकती है। दूसरा, आतंकवादी ने अपने आप को ये प्रूफ कर लिया that he is very strong, ठीक। तो इस तरह की जो घटनाएँ होती हैं उनको लाइव स्ट्रीम नहीं किया जा सकता। जैसे अभी आपने सुना होगा जो हमारा सर्जिकल स्ट्राइक हुआ उसको भी लाइव स्ट्रीम नहीं किया गया। इसके अलावा जो अभी हमारा सर्जिकल स्ट्राइक टू हुआ है उसमें इसको भी लाइव स्ट्रीम नहीं किया गया। तो होता क्या है कि लोगों में एक तरह का डर पैदा करने के लिए आतंकवादी इस तरह की गतिविधियाँ करते हैं। आप फेसबुक पे देखते होंगे बहुत सा जो है हमारा I S I S है वो लोग बहुत से इस तरह के वीडियो पोस्ट कर देते हैं। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए फेसबुक ने क्या किया है, अब एक नया कानून ले आया है कि अगर उसमें किसी भी प्रकार की कोई कट्टरपंथी होगी, कोई आतंकवादी गतिविधि होगी, तो उस घटना को वहीं रोक दिया जाएगा, उसको फेसबुक पे पोस्ट नहीं होने दिया जाएगा। तो अकॉर्डिंग टू मी एक बहुत अच्छा कदम है, ठीक। और अगर अब हम लोग बात करें कि फेसबुक के संस्थापक कौन है, तो इसके संस्थापक हैं मार्क जुकरबर्ग, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि किस संस्थान ने विप्रो के साथ 5G और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में एडवांस शोध के लिए समझौता किया है। अब 5G भी क्या है हमारा आने वाले समय के लिए, जैसे अभी हम लोग 4G use कर रहे थे, कर रहे हैं, इसके पहले हम लोग थ्री जी यूज़ कर रहे थे, तो धीरे धीरे क्या है टेक्नोलॉजी एक्सपैंड कर रही है और काम इजी होता चला जा रहा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करें तो आप जानते होंगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है, हमारा रोबो जो है यही है हमारा एआई। तो इन दोनों के सेक्टर में काम करने के लिए विप्रो के साथ आईआईटी खड़गपुर ने समझौता किया है, शोध किया है कि हम इस पे शोध के लिए आपके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं और इस क्षेत्र में जो भी अच्छा से अच्छा काम होगा उसमें हम आपकी हेल्प करेंगे, ठीक। तो हमारा सही आंसर क्या होगा, हमारा सही आंसर होगा option number B, IIT Kharagpur ने ऐसा किया है, ठीक। ये जो आप देख रहे हैं इसका फुल फॉर्म क्या होता है, Indian Institute of Technology Kharagpur. इसने समझौता किया है विप्रो कंपनी के साथ। अच्छा, 5G अगर आ ही गया तो 5G से मैं आपको एक क्वेश्चन बता दूं कि देखिए कल ही अभी हमने पढ़ा था कि 5G सर्विस को यूज़ करने वाला, ठीक, 5G और गीगाबिट नेटवर्क इस्तेमाल करने वाला दुनिया का पहला जिला कौन सा बना है, तो चीन का संघाई। संघाई में पड़ता है हांगझाओ नाम का एक जगह, उसी ने यूज़ किया है सबसे पहले 5G और गीगाबिट नेटवर्क इस्तेमाल करने वाला, ठीक। कल ही मैंने आपको इसके बारे में पढ़ाया था।
नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में लिवरे पेरिस नामक इवेंट में किस देश को गेस्ट ऑफ ऑनर चुना गया? तो गेस्ट ऑफ ऑनर चुना गया है भारत को। ठीक, अब इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। देखिए, यह पेरिस का पुस्तक मेला है, जो कि यह इवेंट जिसमें गेस्ट ऑफ ऑनर भारत को चुना गया है, यह इवेंट होगा कब? तो इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा, यह इवेंट होगा हमारा 2020 में। यह इवेंट अभी नहीं, हमारा नेक्स्ट ईयर होगा 2020 में, जिसमें गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में भारत को चुना गया है। अच्छा, भारत ने भी क्या किया? देखिए, देश जो होते हैं एक दूसरे का सहयोग करते हैं, क्योंकि अगर आप हमारे यहाँ प्रसार कर, प्रचार प्रसार कर रहे हैं अपना, तो हम क्या करेंगे, अगर आपको गेस्ट ऑफ ऑनर बना देंगे तो जितने भी लोग पर्टिकुलर इवेंट में पार्टिसिपेट करेंगे वो लोग भी जानेंगे, और चूंकि यह एक इंटरनेशनल लेवल का इवेंट होगा तो दुनिया में सभी लोग इस चीज़ को जानेंगे कि हाँ, भारत को as a guest of honour वहाँ पे बुलाया गया था। अब 2020 में पेरिस ने क्या किया, भारत को गेस्ट ऑफ ऑनर बनाया। एंड द सेम वे विश्व पुस्तक मेला 2022 में जो कि नई दिल्ली में होगा, उसमें मेहमान बनाया है भारत ने फ्रांस को। ठीक, मेहमान मतलब क्या है, गेस्ट ही तो है, तो वही इन्होंने एक नाम दे दिया गेस्ट ऑफ ऑनर भारत को। सेम वही 2022 में क्या कर रहा है, भारत बुला रहा है फ्रांस को एज अ गेस्ट है। जो आप इमेज देख रहे हैं, यह इमेज किसके है, फ्रांस का ये पूरा मैप है। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तीन देशों की यात्रा पर गए अंत यात्रा पर गए हैं हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद। मैंने आपको कई दिन से मैं आपको बता रही हूँ कि तीन देशों की यात्रा पर गए हैं ये। और अब हमें जानना क्या है इसमें से, हमें जानना यह है कि जो तीसरा चरण है उसमें वह किस देश की यात्रा पर गए, तो चिली के। बी ऑप्शन आपको दिख रहा होगा क्रोएशिया एंड सी दिख रहा आपको बोलीविया। इन सब के बारे में जान ले, लेते हैं थोड़ा सा। देखिए, क्रोएशिया की यात्रा पर पहले जो उनका पहला चरण था उसमें वह क्रोएशिया की यात्रा पर गए थे और क्रोएशिया की कैपिटल क्या है, जगरेब। अगर हम लोग बात करें तो रामनाथ कोविंद क्रोएशिया जाने वाले पहले राष्ट्रपति हैं। ठीक, इसके पहले भारत का कोई भी राष्ट्रपति क्रोएशिया नहीं गया। ठीक, और यहाँ पे जाने के बाद उन्हें क्रोएशिया के सर्वोच्च नागरिक सम्मान grand order of the king of Tomislav से सम्मानित किया गया है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं दूसरी यात्रा इन्होंने किया बोलीविया की। बोलीविया की कैपिटल है दो, पहली तो है सुक्रे जो कि संवैधानिक राजधानी है, दूसरी है प्रशासनिक राजधानी द ला, ला पाज। क्या है, ला पाज इसकी प्रशासनिक राजधानी है। उसके बाद तीसरा हमारा चिली। चिली कहाँ पे पड़ता है, अमेरिका में पड़ता है चिली, और यहाँ पे गए हैं हमारे रा, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद। इसकी कैपिटल है सैंटियागो। क्या है, सैंटियागो कैपिटल है चिली की, और यह एक साउथ अमेरिकन कंट्री है। इसके पहले देखिए मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया कि पहले क्रोएशिया, दूसरे पे बोलीविया, तीसरे पे चिली।
हमारा जो बोलिविया है ये भी कहाँ पड़ता है? ये भी पड़ता है साउथ अमेरिका में। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कि हाल ही में किस भारतीय द्वीप समूह पर भूकंप के झटके महसूस हुए? तो यह भूकंप का झटका महसूस हुआ है अंडमान निकोबार में। कहाँ पे हुआ है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सुबह दो घंटे में करीब नौ भूकंप के झटके महसूस हुए हैं। अगर हम लोग देखें तो यह एक प्रकार से काफ़ी सेंसिटिव एरिया है। ठीक, अंडमान और निकोबार काफ़ी सेंसिटिव एरिया है। इसकी कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर, इसकी राजधानी है। और आपको पता है कि यहाँ पर भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ पे है? बैरन द्वीप पर, और जो कि कहाँ पे हमारा अंडमान निकोबार में है। अब देखिए, मैंने आपको पढ़ाया था कि 31 दिसंबर 2018 को अंडमान निकोबार के तीन द्वीपों का समूह को, तीन द्वीपों का नाम चेंज किया गया है। तो क्या क्या रखा गया है उसको हम लोग पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि कभी भी आप कोई भी क्वेश्चन पढ़ा करिए उसको कोरिलेट जरूर कर लिया करिए जो भी आपके बैक डेट के Current Affairs है, क्योंकि अगर आपको ये लग रहा है अब द्वीपों का नाम जब चेंज हो गया तो वो क्या हो गया, हमारा एक स्टैटिक जीके का पोर्शन हो गया है। तो इस तरह के कोई भी क्वेश्चन अगर आप रहते हैं तो आप इसको जरूर याद किया करिए, बार बार याद किया करिए। ठीक, इसको क्या होगा कि अगर आप एक डेढ़ महीने इसको रट लेंगे, आप देखते होंगे कि मैं बहुत ज़्यादा क्वेश्चन को रिपीट करती रहती हूँ, जो भी डिटेल्स होते हैं उसको बहुत ज़्यादा फोकस करके एम्फेसाइज करके बताती हूँ। तो उसका रीज़न यही है कि एक बार धीरे धीरे पढ़ते पढ़ते क्या होगा, एक महीने लगातार आप उस चीज़ को सुनेंगे तो आपको याद हो जाएगा। ठीक, तो आइए फिर से स्टार्ट करते हैं। काफ़ी दिन बाद ये द्वीप का बात आया है। तो रोज़ आइलैंड, ठीक है, रोज रास आइलैंड था वहाँ पे, उसका नाम बदल करके क्या रख दिया गया है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप। रॉस आइलैंड का, रॉस द्वीप का नाम क्या किया गया है, नेताजी रॉस बॉस। याद कर लीजिए, मैंने उस टाइम भी आपको याद कराया था रॉस बॉस। ठीक, फिर था हैवलॉक। अगर कोई चीज़ लॉक है तो उसको क्या करना है, उसको हम लोग स्वराज की प्राप्ति करेंगे। तो हैवलॉक द्वीप का नाम चेंज करके क्या रखा गया है, स्वराज द्वीप। उसके बाद है हमारा नील द्वीप। ठीक, नील द्वीप का नाम चेंज करके क्या लिखा गया है, शहीद द्वीप। आपको पता है कि नील विद्रोह जब हुआ था, याद कर लीजिए, नील विद्रोह में बहुत से लोग शहीद हुए थे, तो नील द्वीप का नाम चेंज करके क्या कर दिया गया, शहीद द्वीप। ठीक, तो याद कर लीजिए ये थे हमारे तीन द्वीपों का नाम चेंज हो चुका है। अब हम लोग अगर बात करें तो ये ही थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कुछ लोग कमेंट करते हैं कि नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा करिए, तो अगर आप चाहते हैं कि फालतू को भी क्वेश्चन उसमें ऐड कर दिया जाए तो मुझे कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको नंबर ऑफ क्वेश्चन बढ़ा दूंगी। लेकिन अकॉर्डिंग टू मी कि जो आपके अच्छे क्वेश्चंस हैं जिनकी प्रोबेबिलिटी है कि एग्जाम में आए, आप वही पढ़िए। ठीक, फिलहाल आते हैं अब हम लोग कल के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसका रिवीजन करते हैं। कल का हमारा पहला क्वेश्चन है अर्थ आवर डे जो कि 30 मार्च को मनाया गया है, उसकी थीम क्या थी?
जल्दी से बताइए उसकी थीम क्या थी? उसकी थीम थी change the way we live. याद कैसे करेंगे ये बताइए? कोई आपसे कह दे कि साढ़े आठ से लेकर के साढ़े नौ के बीच में अपने घर की लाइट बंद कर दो, तो ये क्या है? एक चेंजिंग वे ऑफ लाइफ ही है ना। तो यही है इसका theme, change the way we live. इसमें क्या किया गया था अर्थ आवर डे में? एक घंटे के लिए जो गैर आवश्यक लाइट थी उसको बंद कर दिया गया था। फिर था हमारा कि सरकार ने तीन आदिवासी समूहों को विशेष रूप से कमजोर समूह में चिन्हित किया है। तो कौन कौन से हैं? कटकारिया, कोलम और मारिया गोंड। ठीक, फिर था हमारा कि एक अप्रैल को इसरो ने किस प्रक्षेपण यान के द्वारा उनतीस सैटेलाइटों का प्रक्षेपण किया? अगर आप लोग क्वेश्चन को ध्यान से सुन रहे होंगे तो ये क्वेश्चन हैं तो कल के ही, लेकिन उनको पूछने का तरीका मैं अलग यूज़ कर रही हूँ कि जिससे कि आप क्वेश्चन को रटे नहीं, अगर समझे होंगे तो आपको आंसर याद होंगे। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? P S L V C sixty five forty five, P S L V C forty five प्रक्षेपण यान से उनतीस सैटेलाइटों का प्रक्षेपण किया गया। नेक्स्ट था हमारा कि तीन बैंकों का विलय जो कि एक अप्रैल से प्रभावी हो गया है। इसमें एक चीज़ मैंने आपको गलत बता दिया था कल कि एसबीआई के बाद बैंक ऑफ बड़ौदा आईसीआईसीआई है। देखिए आईसीआईसीआई नहीं है, एसबीआई के बाद एचडीएफसी है, उसके बाद है बैंक ऑफ बड़ौदा। ठीक है, याद रखिएगा। फिर था हमारा कि पैन को आधार से जोड़ने की अंतिम तिथि क्या कर दी गई? तो 30 सितंबर 2019। और सीबीडीटी का जो चेयरमैन बनाया गया, किसे बनाया गया? प्रमोद चंद्र मोदी को। अगला था हमारा कि स्लोवाकिया की पहली महिला राष्ट्रपति जिनका नाम है जुजाना कापुतोवा, वह किस पार्टी से बिलोंग करती हैं? तो पार्टी का नाम है लिबरल प्रोग्रेसिव स्लोवाकिया पार्टी। उसके बाद था हमारा कि दक्षिण कोरिया ने अजलान शाह हॉकी कप किसको हराकर जीता? तो भारत को हराकर जीता है दक्षिण कोरिया ने अजलान शाह हॉकी कप। ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको इस वीडियो की pdf डाउनलोड करनी हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया होगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करना ना भूलें। वीडियो पे ऐड आते हैं तो ऐड को स्किप मत किया करिए, ऐड को पूरा देखा करिए। Thank you friends, thank you so much.